दोस्तो mutual fund portfolio में maximum return मिलने के लिए कितना number of funds हम लोगों को रखना चाहिए वो optimum number क्या होना चाहिए वो आज जानेंगे with data discuss करेंगे ऐसे ही कोई हवा में बात नहीं होगा with data with proof बात करेंगे तो चलिए इस video बहुत important होने वाला है आप लोग अगर आपके portfolio को optimize करना चाहते हैं वहां से maximum return मिलना चाहते हैं तो चलिए शुरू करते हैं video को देखें पहले तो आप लोगों को जानना चाहिए पहले जानना चाहिए कि mutual fund portfolio में जादा funds रहना क्यों नहीं चाहिए उसके बाद ही तो हम optimum के बारे में सोचेंगे न क्यों जादा नहीं fund रहना चाहिए मान लिजे 10, 22, 20 रहने से क्या फरक परता था क्या होता था ये तो जानना चाहिए न उसके लिए देखिए आप free अपने आप ही कर सकते हैं दो website है जहाँ पर पोर्टफोलियो overlap को देख सकते हैं इससे भी बहुत अलग सा भी website है लेकिन एक है आपके screen में ही है thefundu.com और एक है आपका 50 index या HDFC Sunsex plan या और एक blue chief fund large cap fund है उसमें problem क्या होता है देखिए यहाँ पर चूस कर लीजिए दो fund और उसके बाद यहाँ पर गो में click करेंगे तो यहाँ पर पोर्टफोलियो overlap आ जाता है percentage में वहाँ पर देखिए 58% आपका portfolio overlap है यानि आधा से भी जादा आपका portfolio overlap है तो य यह कुछ अच्छी बात नहीं है इससे क्या होगा आप एक ही number of stocks और इस website में आपका number of stocks भी दे देते हैं कौन-कौन सा common stocks है देखिए infosys common है दोनों में ही 9% 9% करके infosys है यह अगर मैं zoom करता हूँ यहाँ देखिए दोनों में ही 9% करके लगबग आपका infosys है तो क्या कर रहा हूँ डेटा आपको दे रहा हूँ पहले इसको समझ लीजिए यह एक problem होता है दूसरा जो आप लोग बहुत बोलेंगे कि संजय भाई मेरे पास na access growth opportunity लू या ना लू मेरे पास already पराखपार इक flexi cap fund है हां क्यों दोनों में ही तो अभी foreign equity तो अभी भी है पराखपा ना हो जाए मतलब क्या करूं क्या मैं हां तो यह सब decision के लिए और अगर यह decision आप scientifically ना सोचेंगे तो शायद आप access growth opportunity को भी ले लेंगे और देखेंगे कि portfolio में ज्यादा overlap हो गया उसके वज़े से मतलब वो ना हो इसलिए आप यहां पे आए mutual fund ऐसा website है जहां पे आप लोग यह से खुदी देख सकते हैं यहां पे देखिए यह दो fund मैंने यहां पे दे दिया और वहां पे देखिए स्रेफ और स्रेफ आपका 10% portfolio का overlap है जो एकदम ठीक है compared to वहां पे 58% था जो पिछले हमने calculate किया था compare किया उसके हिसाब से 10% is okay कुछ तो आपका overlap होगा ही जैसे कि ITC कुछ infosys यह सब वागेरा तो stocks रहे गाई लेकिन यह website में आपको stocks कौन सा common stock है वो नहीं दिखाता है लेकिन at least portfolio का average overlap यह जो value है यह important हो जाता है यह तो आपको मिल ही जाता है कि 10% overlap है 10% overlap है यानि दोनों ही fund मैं portfolio में रख सकता हूँ उसके बाद तो मेरा risk क्या है हम लोग moderate investor है या फिर conservative है या फिर aggressive है उसके उपर fund को choose करना है लेकिन मैं यह बोल दिया कि जादा fund क्यों नहीं रखना है तो उदारन दिया जहां पर एक में overlap एकदम ना के बराबर है दूसरे में है ठीक है इसके साथ साथ आप आजाएंगे अब आजाता हूँ कि मैं exactly आप लोगों को होटल क्रियेट करना है जहां पे जहां पे आप normal जो आपका investment है उससे थोड़ा सा जादा return देने का potential रहे ये क्या बात बोल दिया संजै भाई normal return और उससे जादा मतलब मैं बोलता हूँ देखिए मतलब मान लीजिए आप एक particular large cap fund या mid cap fund या small cap fund चूस करके वहाँ पे SIP कर हैं लेकिन उसके साथ साथ तो ये normal investing हो गया ठीक है लेकिन वो ना करके और थोड़ा सा कैसे हम core portfolio और satellite portfolio को strategically यूज करके थोड़ा जादा return निकाले यही तो हम लोगों का मतलब नहीं तो आप हर टाइम video क्यूं देखेंगे या फिर आप हर टाइम market में थोड़ा बहुत जानक करी क्यूं रखेंगे अगर आख बंद करके ही निवेश करना है तो ऐसे ही index fund में रख दीजे ना 10 सल बाद 20 सल बाद जागी है आपका fund वैसे ही रहेगा आपका growth होता रहेगा लेकिन अगर index fund में रखके भी normal index से 1-2% जादा सालाना कमाना है long term में तो आपको थोड़ा सा ये approach रखना परेगा इसमें क्या होता है देखिए आप core portfolio में और एक आप बनाएए एक satellite portfolio ठीक है बनाना नहीं है मतलब just consider कीजिए तो ऐसा core portfolio में आप 4-5 funds जाद रखिए 4-5 funds वो मैं थोड़ा सा details में आऊँगा तो आपके पास जादा funds नहीं होगा मान लेजिए 4 funds होगा और इ guidance के लिए just only for learning purpose मैं यहाँ पे जो मेरा model portfolio का series चालू है जहाँ पे aggressive, conservative और moderate में है वहाँ पे भी देखिएगा मैं एक-एक portfolio में 4 fund रखा हूँ ठीक है 4 fund core में रखा हूँ और recently just पिछले week एक मैंने media ऐसे healthcare fund को add किया यह हो जाता है आपका satellite portfolio का approach बहुत सारे लोग अब कीजिए संजय भाई मैं बोल रहा हूँ देखिए तो 4 fund आप लेके चलिए 4 से 5 fund plus minus 1-2 हो सकता है 4 fund आप लेके चलिए वो भी category कैसे choose करना है वो भी मैं बताऊंगा यहाँ पे पहले choose कर लीजिए आपके risk के हिसाब से उस हिसाब से आप SIP कीजिए और 2-3 जगाना खाली रख यह क्या होता है देखिए सेट ecosystem अगर अच्छा करघा है आपको लग रहा है कि IT सेक्टर अच्छा करघा है मतलब आपको जानकारी है आप मान लीजे बहुत सारे लोग IT कर अच्छी सेक्टर में काम भी करते होνगे आप लोग देख पाये कहां IT में भिज्नेस अच्छा हो र add कर सकते हैं या फिर जब bull run चालू हुआ है तब भी add कर सकते है और जब ज़ादा bull run हो जाए बहुत bullish हो जाए लोग तब तोरह सा profit book कर लीजिए वो आपका satellite portfolio लेके आप कर सकते हैं ठीक है मान लेते हैं आप लोग moderate investor है और एक example देता हूँ मान लीजिए आप moderate investor है जो आप और आप small cap को उतना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं उतना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं small and mid cap को मान लेते हैं आप normally large large and mid cap थोड़ा सा large cap में ही पसंद करते हैं तो आप 2-3 fund दो fund आपको large cap में ले लीजिए large and mid cap एक large cap और एक large and mid cap रख दीजिए बस उतना ही और थोड़ा सा अपना portfolio में जगा खाली रखिए जब बाजार में मान लीजिए बहुत मतलब आपका अगर 20 साल का mutual fund का journey है 20 साल का अगर mutual fund का journey है उसमें आपको 3-4 ऐसा big event तो मिलेगा ही जहाँ पे बाजार 20 से लेके 30% तक गिरेगा ऐसा आपको events मिलेगा ही मिलेगा यह past में हो चुका है तो उस हिसाब से जब यह ऐसा गिर जाता है उसके बाद जो recovery होता है वहाँ पे small cap, mid cap fund अच्छा करता है तो आप तब एक mid cap fund को as a satellite portfolio अपने में add कीजिए आप core में मत रखिए क्योंकि आप जिस investor के बात में कर रहा हूं वो mid cap आप पसंद नहीं करते हैं नॉर्माली मान लेते हैं तो mid cap को जोड़ जबरदस्ती core portfolio में मत रखिए उसको satellite ही सब से काम कीजिए ऐसे भी कर सकते हैं और आप मान लीजे normal एक investor है जिसको आप जो लोग आप mid cap, small cap, large cap सभी को लेके काम करना चाते हैं तो वो लोगों का approach किया चाहिए आप 4 funds चूस कीजिए ठीक है एक large cap लखिए एक mid cap रखिए एक large and mid cap और एक flexi cap ऐसा या फिर एक small cap रखिए ऐसा करके 4-5 fund maximum अपना core portfolio में रखिए उससे जादा नहीं ठीक है और एक-दो fund का जगा आप खाली रखिए जिसमें कभी-कभी जब आपको मिलेगा कुछ foreign funds add करना हो क्योंकि देखिए ये मैं जितना भी बोलू क्योंकि मैं खुद foreign fund के उपर उतना ज़्यादा bullish नहीं हूँ आज के date पे जितना भी मैं बोलू मैं जानता हूँ आप लोग foreign funds ले लेते हैं ये लेंगे ही मतलब होता ही है sector fund में ले लेते हैं नए investor जिन लोगों को मालूम भी नहीं है बाजार के बारे में वो भी ले लेते हैं कभी-कभी हम लोग ऐसा कर लेते हैं क्योंकि हमें जानकारी नहीं होता है और ये मैं भी मेरा पहले जब starting में किया था कि हम लोग return देखते हैं और return को देखके पहले ले लेते हैं और उसके बाद लगता है कि हम लोग शायद top में वो sector में entry कर बैठे हैं, तो ऐसे मतलब करेंगे, तो उसको as a satellite वाला चीज में रखके करिए, satellite मतलब वहाँ पे कम निवेश करना है आपको, एकड़म कम निवेश करना है, strategically play करना है, उसके लिए एक दो fund का जगा बचा के रखिए, बस उतना ही, ये optional है ये जो मैं बोल रहा हूँ, अभी बहुत सारा लोग मुझे question करने लगेंगा है, तो ये satellite के लिए क्या-क्या choose करना है, नहीं, ये करना नहीं है, ये optional है, मतलब मुझे अगर पूछेंगे, मैं देखिए, मेरा model portfolio में एक जगा खाली रखा था, वो healthcare sector वाला fund अभी add किया देखेंगे मेरा अगर 20 साल का journey रहेगा mutual fund में, वहाँ पे अगर कुछ time ऐसा आजाए कि market 50% गिर जाए, जैसे कि 2008 में हुआ था, ऐसा 50-60% गिर जाए, ऐसा अगर होगा, तो गिरने के बाद मैं शायद कुछ small cap वाला funds के उपर जब गिरेगा, तब एकदम panic होगा, तब मैं small cap वाला fund को as a satellite के तरह खरीद लूँगा, क्योंकि मैं जानता हूँ जब recovery आता है, तो small cap, mid cap में जादा recovery आ जाता है, तो वहाँ पे मैं उसको play करने का कोशिश करूँगा, लेकिन जैसे ही recovery हो जाएगा, वो fund को मैं बेज दूँगा, satellite fund से में निकल जाऊँगा, क्योंकि मेर focus, main focus core portfolio में रहने वाला है, main focus core portfolio में रहने वाला है, इसको आपको मतलब एकदम take care करना है, और इसमें थोरा सा amount portfolio का, total portfolio का 10%, 20% यहाँ पे आप कर सकते हैं, तो total मिला के देखिए number of funds आपका clear हो जाएगा, 4-5 fund आपको core portfolio में रखना है, उससे जादा रखना नहीं है, जितना कम उतना अच्छा, ठीक है, clear हुआ, क्यों यह होता है, वो भी मैं आपको data के साथ बताया, कि portfolio बहुत overlap हो जाता है, कभी-कभी, आप अगर, लेकिन कुछ-कुछ funds होता है, जो अपने आप में different है, उसको आप please फैले video में, मतलब यह सो website में देख लीजिए, कितना percent portfolio का overlap हो रहा है, 10%, 20% ठीक है, अगर 50% हो रहा है, 60% हो रहा है, जैसे कि इस case में 58% हो रहा है, देखिए, यहाँ पे आपका 58% हो रहा है, तो वो सब में मत रहिए, वहाँ पे 58% overlap, इसमें मत रहिए, तो आप यह करके उसके बाद fund को थोड़ा सा choose कीजिए, core portfolio में जाईए, ठीक है, दो ज अच्छा लग रहा है, तो प्लीज लाइक करते जाएगा, और चैनल में नए है, तो चैनल को subscribe भी करके देंगे, कर दीजिएगा, और आपका जो मेरा model portfolio का जो यह series चालू है, इसका भी video, मैं weekly analysis भी करता हूँ, यह model portfolio का video आपके screen में आ जाएगा, क्लिक करके ज़रूर देख पढ़ेंगे, और उसके साथ साथ मेरा best flexi cap fund और large and mid cap सभी के उपर videos है, प्लीज क्लिक करके देखिएगा, चलिए, खुश रहिएगा, मिलते हैं new video में, उसके तब तक के लिए, जय हिंद, वंदे मातरम